हेलो फ्रेंड्स, मैं Prashant Kumar स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Heavens Classes में। दोस्तों, आज का टॉपिक आधुनिक भारत का इतिहास से है, जिसका पहला चैप्टर है ब्रिटिश सत्ता का विस्तार। आज मैं इस टॉपिक का साठ महत्वपूर्ण प्रश्न कराने जा रहा हूं, जो अक्सर एग्जाम में रिपीट होते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो हमारे चैनल Heavens Classes को सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाएं ताकि आप लोगों को आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला ब्रिटिश गवर्नर जनरल था। आंसर होगा दोस्तों लॉर्ड डलहौजी। दूसरा है दोस्तों, सुगौली की संधि अठारह सौ सोलह ईस्वी में किनके बीच संपन्न हुई थी? आंसर होगा दोस्तों ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल। नेक्स्ट है दोस्तों, वोडियार कहाँ के शासक थे? आंसर होगा दोस्तों मैसूर रियासत के। टीपू सुल्तान की राजधानी कहाँ थी? श्रीरंगपट्टनम। पांचवा क्वेश्चन है दोस्तों, ब्रिटिश सरकार भारतीयों को आधुनिक शिक्षा देना चाहती थी, उनका उद्देश्य क्या था? आंसर होगा भारत में अपनी राजनीतिक सत्ता की नींव सुदृढ़ करना। नेक्स्ट, प्रशासनिक अव्यवस्था कुशासन के आधार पर डलहौजी ने किस राज्य को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया था? आंसर होगा अवध। सातवां क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से ब्रिटिश सरकार का वह गवर्नर जनरल कौन सा था जिसने भारत में डाक टिकट शुरू किए थे? आंसर होगा लॉर्ड डलहौजी। आठवां क्वेश्चन है दोस्तों, प्लासी के युद्ध के बाद भारत के लिए शाश्वत दुख की काली रात का आरंभ हुआ, यह किस बंगला कवि का कथन है? आंसर होगा दोस्तों नवीन चंद्र सेन। नौवां क्वेश्चन है, सुरक्षा प्रकोष्ठ नीति रिंग फेंस पॉलिसी किससे संबंधित है? नेक्स्ट है दोस्तों, इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उपदीवान किसे बनाया था? आंसर होगा दोस्तों मोहम्मद रजा खान। नेक्स्ट, रंजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था। आंसर क्या होगा दोस्तों? शाह शुजा से।
नेक्स्ट है दोस्तों, रंजीत सिंह किस मिसल से संबंधित थे? आंसर होगा सुकरचकिया। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध था जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व का प्रारंभ किया? इसका आंसर होगा दोस्तों प्लासी का युद्ध। नेक्स्ट, किस अधिनियम के तहत वारेन हेस्टिंग्स बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल बनाए गए? आंसर होगा सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बंगाल के किस गवर्नर जनरल के काल में पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी पारित किया गया? इसका आंसर होगा दोस्तों वारेन हेस्टिंग्स। नेक्स्ट, बहादुर शाह की मृत्यु के बाद जहांदार शाह मुगल सिंहासन पर आसीन हुआ, वह किसकी सहायता से सम्राट बना? इसका आंसर होगा दोस्तों जुल्फिकार खां। नेक्स्ट है दोस्तों, किस मुगल बादशाह का मूल नाम रोशन अख्तर था? इसका आंसर होगा मोहम्मद शाह रंगीला। नेक्स्ट, अहमद शाह अब्दाली के प्रथम आक्रमण के समय मुगल मुगल सम्राट कौन था? इसका आंसर होगा दोस्तों मोहम्मद शाह रंगीला। नेक्स्ट है दोस्तों, किस राज्य के शासक नवाब वजीर कहलाते थे? इसका आंसर होगा दोस्तों अवध के नवाब। बीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, किसने मुर्शिदाबाद की स्थापना की थी तथा उसे ढाका के स्थान पर बंगाल की राजधानी बनाई? किसने की थी दोस्तों? मुर्शिद कुली जाफर खान ने। बंगाल के शासक मुर्शिद कुली जाफर खां एवं अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच विवाद का सर्व प्रमुख कारण क्या था? इसका आंसर होगा दोस्तों मुगल बादशाह फर्रुख सियार द्वारा सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में जारी फरमान की मुर्शिद अली जाफर खां एवं ब्रिटिश कंपनी द्वारा अलग अलग व्याख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बंगाल के किस नवाब ने यूरोपीय लोगों की तुलना मधुमक्खी के छत्ते से की, जिसे यदि न छेड़ा जाए तो शहद देगी, पर यदि छत्ते के साथ छेड़ा छेड़छाड़ की गई तो मधुमक्खियां काट काट कर प्राण भी ले सकती हैं। किसने कहा था दोस्तों? अलीवर्दी खान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बंगाल का वह नवाब कौन था जो जानता था कि वह अंग्रेजों को बंगाल की भूमि से निकालकर बाहर कर सकता है, किंतु ऐसी स्थिति में उसके ही शब्दों में समुद्र में आग लग जाएगी। इस, इस ये भी कहा था दोस्तों अलीवर्दी खान ने। चौबीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, बंगाल के किस नवाब ने अपने उत्तराधिकारी को यह सलाह दी, तीनों अंग्रेज, फ्रांसीसी एवं डच को एक साथ निर्भर करने का विचार मत करना, इन तीनों में अंग्रेज सबसे सशक्त है, पहले उसका अंत करना और अन्य तुमको विशेष कष्ट नहीं देंगे। यह किसने कहा था दोस्तों? ये भी कहा था अलीवर्दी खान ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, बंगाल के नवाब अलीवर्दी खां का उत्तराधिकारी कौन हुआ? इसका आंसर होगा दोस्तों सिराजुद्दौला। सिराजुद्दौला अलीवर्दी खां का उत्तराधिकारी बना। नेक्स्ट है दोस्तों, बंगाल के नवाब अनुभाव प्राप्त की उपाधि एवं कुछ क्षेत्रों की जमींदारी दिलाई। क्लाइव की जागीर कहलाने वाले उस क्षेत्र की पहचान करें। इस क्षेत्र का नाम होगा दोस्तों चौबीस परगना। सत्ताईसवां क्वेश्चन है दोस्तों, बंगाल के नवाब मीर कासिम ने मुर्शिदाबाद के स्थान पर मुंगेर को राजधानी बनाया क्योंकि क्यों बनाया था दोस्तों? क्योंकि वह मुर्शिदाबाद के षड्यंत्रमय वातावरण तथा कलकत्ता से दूर रहना चाहता था ताकि अंग्रेजों का हस्तक्षेप न हो। अट्ठाईसवां क्वेश्चन दोस्तों, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय गवर्नर जनरल कौन था? उसमें गवर्नर जनरल था दोस्तों लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स। नेक्स्ट है दोस्तों, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान टीपू के विरुद्ध चतुर्थपक्षीय संयुक्त मोर्चा में शामिल थे। कौन कौन थे दोस्तों शामिल? ट्रावनकोर, निजाम, मराठा एवं अंग्रेज, ये चारों शामिल थे। नेक्स्ट है दोस्तों, किस सिख गुरु ने प्रत्येक सिख से दशांश धार्मिक कर वसूल करना आरंभ किया एवं साधु वेश त्याग कर राजसी वस्त्र पहनना आरंभ किया? कौन से सिख गुरु थे दोस्तों? ये अर्जुन देव थे। नेक्स्ट है दोस्तों, रंजीत सिंह ने किस स्थान पर अधिकार करने के बाद महाराजा की उपाधि धारण की? इसका आंसर होगा दोस्तों लाहौर। आज का बत्तीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, रंजीत सिंह ने किस मिसल से लाहौर पंजाब की राजधानी, नैतिक राजधानी एवं अमृतसर पंजाब की धार्मिक राजधानी छीने? इसका आंसर होगा दोस्तों भंगी। नेक्स्ट, भारत के किस गवर्नर जनरल के समय में सिंध का विलय अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी में अंग्रेजी राज्य में किया गया था? इसका आंसर है दोस्तों लॉर्ड एलनबरो। थर्टी फोर, सहायक संधि के संबंध में किसने कहा हमारी नीति और हमारे लक्ष्य ने भारतीय राज्यों को शून्य की स्थिति में पहुंचा दिया है? किसने कहा था दोस्तों? लॉर्ड वेलेजली ने। भारत में सहायक संधि का जन्मदाता का आविष्कारक कौन था? इसका जन्मदाता था दोस्तों डुप्ले।
थर्टी सिक्स, तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध को रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के साथ कौन सी संधि की थी? इस संधि कौन थी दोस्तों? श्रीरंगपट्टम की संधि। थर्टी सेवन, हड़प नीति डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंतर्गत कौन से भारतीय राज्य कब्जे गए थे? इसका आंसर है दोस्तों झांसी, नागपुर व सतारा। थर्टी एट, ठगी प्रथा के उन्मूलन से संबंधित संबद्ध गवर्नर जनरल कौन थे? दोस्तों ठगी प्रथा का उन्मूलन कौन कराए थे? लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। थर्टी नाइन, प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी अत्यधिक ऐतिहासिक महत्व का था क्योंकि क्योंकि दोस्तों इसने बंगाल में ब्रिटिश वर्चस्व के लिए मार्ग प्रशस्त किया और उसके बाद संपूर्ण भारत पर ब्रिटिश नियंत्रण के लिए रास्ता खुल गया। चालीसवां क्वेश्चन दोस्तों, भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव किस किसने रखी थी, किससे पड़ी? इसका आंसर होगा दोस्तों 1835 के मैकाले के नियम से। इसका श्रेय दोस्तों लॉर्ड विलियम बेंटिक को दिया जाता है। फोर्टी टू, निम्नलिखित में से अवध के स्वायत्त राज्य का संस्थापक कौन थे? स्वायत्त राज्य के संस्थापक कौन थे दोस्तों? Saadat Khan Burhan ul Mulk. Forty three, East India Company और बंगाल के नवाब के बीच जब प्लासी का युद्ध हुआ उसमें मुगल सम्राट कौन था? इसका आंसर होगा दोस्तों अजीजुद्दीन आलमगीर। नेक्स्ट है दोस्तों, नवाब सिराजुद्दौला एवं ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच संघर्ष का प्रमुख कारण था। इसका संघर्ष का प्रमुख कारण था दोस्तों अंग्रेजों ने व्यापार छूटों का दुरुपयोग उपयोग किया। अंग्रेज जब भारत आए थे व्यापार करने के लिए, उन्होंने क्या किया दोस्तों? व्यापार में जो छूट दिया गया सिराजुद्दौला द्वारा, उसका दुरुपयोग किया गया। नेक्स्ट है दोस्तों, किस किस इतिहासकार ने सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी से सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी तक के कंपनी के राज्य को द्वैत शासन के काल को डाकुओं का राज्य की संज्ञा दी गई है? इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? के एम पनिक्कर। इसी इसी के द्वारा यह बात कही गई थी। फोर्टी सिक्स है दोस्तों, ब्रिटिश जनरल जिसने हैदर अली को पोर्टा नोवा के युद्ध में हराया था।
कौन थे दोस्तों? सर आयर कूट। 47 महाराजा रंजीत सिंह के उत्तराधिकारी थे। तो दोस्तों महाराजा रंजीत सिंह के उत्तराधिकारी कौन हुए दोस्तों? खड़क सिंह। 48 है दोस्तों, सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिसने अंग्रेजों के भारत में प्रभुत्व को संस्थापित कर दिया था, कौन से युद्ध में दोस्तों? बक्सर के युद्ध में। 49 क्वेश्चन है दोस्तों, 1 नवंबर अठारह सौ अंठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़कर किसने सुनाया था? इसका आंसर होगा दोस्तों लॉर्ड कैनिंग ने। पचासवां क्वेश्चन दोस्तों, टीपू सुल्तान अंग्रेजों के साथ युद्ध में कब मारे गए थे? तो दोस्तों टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई थी सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। सिखों के अंतिम गुरु कौन थे? अंतिम गुरु थे गुरु गोविंद सिंह। नेक्स्ट है दोस्तों, डिंडीगुल नाम है। डिंडीगुल किसका नाम है दोस्तों? तमिलनाडु में एक नगर का। 53 क्वेश्चन है दोस्तों, ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार कब हुआ, किसके शासनकाल में हुआ? तो इसका आंसर होगा दोस्तों डलहौजी के समय से। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ठगों के दमन में निम्नलिखित में से कौन संबद्ध था? आंसर होगा दोस्तों कर्नल स्लीमैन। आज का पचपनवा क्वेश्चन है दोस्तों, सत्रह सौ सात ईस्वी में औरंगजेब की मृत्यु के बाद मोहम्मद मुअज्जम किस नाम से मुगल राज सिंहासन पर बैठा? आंसर होगा दोस्तों बहादुर शाह। 56 क्वेश्चन है दोस्तों, फर्रुख सियार किसके सहयोग से मुगल बादशाह बना? किसके सहयोग से यह बादशाह बना दोस्तों? सैयद बंधु के सहयोग से। नेक्स्ट है दोस्तों, सैयद बंधुओं ने मराठों के सहयोग से किस 58 है दोस्तों, अवध, हैदराबाद, भरतपुर, रुहेलखंड एवं फर्रुखाबाद किस मुगल शासक के समय से स्वतंत्र हुए? इसका आंसर होगा दोस्तों मोहम्मद शाह रंगीला। इसी के शासनकाल में ये जगह दोस्तों स्वतंत्र हुए। नेक्स्ट है दोस्तों, इलाहाबाद की द्वितीय संधि जो 16 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को हुई थी, किनके बीच हुई? इसका आंसर होगा दोस्तों शुजाउद्दौला एवं रॉबर्ट क्लाइव के बीच।
आज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, कर्नल कर्नल क्लाइव का गधा या सीआर की संज्ञा किसे दी गई है? इसका आंसर होगा दोस्तों मीर जाफर। तो ये थे दोस्तों आज के के टॉपिक के साठ महत्वपूर्ण प्रश्न जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल Heaven's Classes को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार।